नमस्कार बच्चों, मैं आपकी हिंदी की अध्यापिका NEETU NEGI। बच्चों, आज हम व्याकरण निपुण का पाठ दो पढ़ेंगे। पाठ का नाम है वर्ण विचारण। बच्चों, सबसे पहले हम देखेंगे कि वर्ण किसे कहते हैं, ठीक है। बच्चों, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? ध्वनि होती है। ध्वनि यानी साउंड होती है। इस साउंड को ही वर्ण कहते हैं। ये जो ध्वनि होती है इसको हम क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। वर्ण या अक्षर, ठीक है। वर्ण शब्द का प्रयोग ध्वनि और ध्वनि चिन्ह दोनों के लिए होता है। एक तो ध्वनि जो हम मुंह से बोलते हैं, आवाज़ जो हमारी निकलती है उसको, और ध्वनि चिन्ह यानी कि चिन्ह जो हम लिखते समय प्रयोग करते हैं, उन दोनों के लिए ही वर्ण का प्रयोग होता है। इस प्रकार वर्ण भाषा के मौखिक और लिखित दोनों रूपों के प्रतीक हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इसकी परिभाषा क्या हुई वर्ण की? भाषा की वह मूल ध्वनि जिसके खंड नहीं किए जा सकते उसे वर्ण या अक्षर कहते हैं। खंड नहीं किए जा सकते मतलब उसको तोड़ा नहीं जा सकता है, वो अकेला ही होता है और छोटा सा होता है। भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण, ठीक है। वर्ण या अक्षर जो है हमारी भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। तो उदाहरण के लिए जैसे क, च, ट, त, म आदि ना, ये सब क्या हैं? वर्ण हैं या अक्षर हैं, अलग-अलग अक्षर हैं, नीचे से हलंत लगा हुआ है। अलग, और अगर इसमें वर्ण स्वर, और अब इसके बाद हम पढ़ेंगे कि वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। इसके बारे में मैं थोड़ी देर बाद आपको बताऊंगी। और सबसे पहले हम देखते हैं कि वर्ण में हम लोगों ने यहाँ पे कुछ चित्र बनाए हुए हैं, जैसे गुड़िया, अनार, विद्यालय, ये सब अक्षर लिखे हुए हैं ना। तो अब जैसे सबसे पहले गुड़िया लिखा है, तो बच्चों इसमें कौन-कौन से वर्ण आ रहे हैं? देखिए, ग, उ, ड़, ई, य, आ। स्वर और व्यंजन दोनों मिला के जो है गुड़िया बन रहा है, ठीक है। उसके बाद अनार में अ, न, आ, र, अ। जहाँ पर स्वर आता है बच्चों वहाँ पर स्वर ज्यों का त्यों उतार दिया जाता है। उसके बाद फिर जब अगर व्यंजन लिखा है तो व्यंजन में हम स्वर को जोड़ते हैं कि व्यंजन में कौन सा स्वर आ रहा है, ठीक है। तो विद्यालय, व, ई, द, य, आ, ल, अ, य, अ ना, विद्यालय। तो ऐसी ध्वनियाँ हर भाषा में होती हैं। इन ध्वनियों के अब और टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। ऐसी ही ध्वनियाँ व्याकरण में क्या कहलाती हैं? वर्ण या अक्षर कहलाती हैं। यह भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है, ठीक है।
तो हमने वर्ण के बारे में पढ़ा कि वर्ण किसको कहते हैं। वर्ण कहते हैं बच्चों जो कि भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है, भाषा की वह मूल ध्वनि जिसके खंड नहीं किए जा सकते हैं उसे वर्ण या अक्षर कहते हैं, ठीक है। इसके बाद बच्चों हम देखते हैं कि वर्णमाला किसे कहते हैं। पहले तो हमने देखा कि वर्ण, और अब एक होती है वर्णमाला। वर्णमाला किसको किसे कहते हैं? वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहा जाता है। व्यवस्थित समूह क्या होता है? यानी कि एक के बाद एक व्यवस्थित रूप से, जैसे स्वर, व्यंजन, ये सब कुछ हम एक व्यवस्थित रूप में लिखते हैं ना, एक के बाद एक सीक्वेंस से हम लिखते हैं, सीक्वेंस से उनका प्रयोग किया गया है, तो उसको हम एक व्यवस्थित समूह को हम वर्णमाला कहते हैं, ठीक है। हिंदी वर्णमाला में वर्णों की कुल संख्या अड़तालीस है, यानी फोर्टी एट है। वर्णों की संख्या कितनी है? फोर्टी एट है। प्रत्येक भाषा की अपनी वर्णमाला होती है। हिंदी भाषा की वर्णमाला के वर्ण इस प्रकार हैं। कौन कौन से हैं? जैसे सबसे पहले स्वर, स्वर आए। स्वरों में क्या है? स्वर ग्यारह हैं। क्या क्या स्वर हैं? अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, ये ग्यारह स्वर हैं, ठीक है। उसके बाद फिर जो अंग, अह और अ चंद्र बिंदु वाला होता है, उनका नाम अलग अलग है। ये भी स्वरों में ही आते हैं, लेकिन इनके जो है, लेकिन जो मेन स्वरों में आते हैं वो औ तक होते हैं, ठीक है, स्वर। उसके बाद फिर बाकी जो अंग और अह होते हैं उनके नाम है। अंग को हम बोलते हैं, अंग की जो बिंदी होती है उसको हम अनुस्वार बोलते हैं, और जो चंद्र बिंदु होती है उसको हम अनुनासिक या चंद्र बिंदु कहते हैं, और अह की जो मात्रा होती है बच्चों उसको हम विसर्ग कहते हैं। तो इन तीनों को एक जैसे जो बिंदियाँ लगी होती हैं, एक ही तरह की, थोड़ा बहुत जिसमें अंतर होता है, उनको हम क्या बोलेंगे? वो उनकी संख्या कितनी है? तीन है, अयोगवाह, अनुनासिक और विसर्ग, ठीक है। अब ये तो हो गए स्वर, ये सब स्वरों में आए। उसके बाद हम पढ़ेंगे व्यंजन, ठीक है। अब व्यंजन किसको कहते हैं बच्चों? हमने स्वर देखा, स्वर ग्यारह हैं, और अब हम व्यंजन देखेंगे। व्यंजनों की संख्या कितनी है बच्चों? व्यंजनों की संख्या है है तैंतीस, ठीक है, यानी थर्टी थ्री। अब बच्चों व्यंजन क्या है? जैसे क, ख, ग, घ, ङ, च, छ, ज, झ, य, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, ष, ह, यहाँ तक, ठीक है, ह तक तैंतीस वर्ण हैं, इनको हम व्यंजन कहते हैं। उसके बाद फिर अन्य भी होते हैं अक्षर, अन्य वर्ण भी हैं, जैसे ड़ है, ढ है, ढ के नीचे से बिंदी, ढ़, उसको हम बोलेंगे ढ़, ढ़।
उसके बाद आगत वर्ण कहते हैं। आगत वर्ण अंग्रेजी और उर्दू भाषा की ध्वनियाँ होती हैं। अगर हमें उर्दू और अंग्रेजी भाषा जैसे आ में ऊपर से चिन्ह लगा होता है, ज में नीचे से बिंदी लगी होती है, फ में नीचे से बिंदी लगी होती है तो आ में जो ऊपर से चिन्ह लगा होता है उसका हम अ करके बोलेंगे और ज को ज, फ को फ करके बोलेंगे ना। जैसे अगर हमको आगत चिन्ह लगाना है अ अ का तो जैसे डॉक्टर हमें लिखना है तो डॉ, डा लिखेंगे, डा के ऊपर से चिन्ह लगा देंगे तो उसको क्या बोलते हैं हम? आगत चिन्ह कहते हैं। उसके बाद फिर संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन कौन कौन से होते हैं बच्चों? चार होते हैं, क्ष, त्र, ज्ञ और स्र। संयुक्त व्यंजन क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें दो दो व्यंजन और मिले हुए हैं, जैसे क, श और अ। ठीक है, क्ष में क्या क्या है? जैसे क, श और अ। त्र में त, र, अ। ज्ञ में ज, य, अ। श्र में श, र, अ। अब दो दो कैसे मिले हुए हैं बच्चों? जैसे क्ष है, श में क्या क्या मिला हुआ है? श और अ। ठीक है, पूरा क्या हो गया? क्ष। उच्चारण और प्रयोग के आधार पर हिंदी वर्णमाला में वर्णों के को जो है दो भागों में बांटा जा सकता है। अब उच्चारण यानी कि बोलने के और प्रयोग करने के आधार पर वर्णमाला को दो भागों में बांटा सक, जा सकता है। जैसे वर्ण कौन कौन से होते हैं? स्वर और व्यंजन। अब स्वर क्या होते हैं? जिन ध्वनियों के यानी कि जिस आवाज़ या जिस साउंड के उच्चारण में यानी बोलते समय श्वास वायु बिना किसी रुकावट के मुँह से बाहर निकलती है। बिना किसी रुकावट के मतलब मुँह का कोई भी अंग जो हमारा मुँह है उसका कोई भी अंग कहीं पे टकराता नहीं है, सीधे वायु बाहर निकलती है। जैसे ऐसे हवा छोड़ते हैं, जैसे हम मुँह से आ ऐसे करके बोलते हैं ना, कुछ भी मुँह के कोई भी अंग टकराता नहीं है तो उसे हम क्या बोलते हैं? स्वर बोलते हैं। जिन ध्वनियों के उच्चारण में श्वास वायु, जो हमारी सांस की हवा होती है, बिना किसी रुकावट के मुँह से बाहर निकलती है, वे स्वर कहलाते हैं। स्वर के उदाहरण कौन कौन से हैं? जैसे स्वर किस किस को कहते हैं? अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ये कितने हैं? ग्यारह हैं। सभी स्वरों के उच्चारण में एक जैसा समय नहीं लगता, किसी में कम समय लगता है तो किसी में अधिक।
उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर स्वरों के तीन भेद हैं। ये आपने क्लास फिफ्थ में भी पढ़ा था, कक्षा पाँच में ना। कौन कौन से होते हैं? ये स्वर, ह्रस्व स्वर होता है, दीर्घ स्वर होता है और प्लुत स्वर होता है। ह्रस्व स्वर में बच्चों क्या होता है? जिन स्वरों के उच्चारण में कम से कम यानी एक मात्रा का समय लगता है, वे उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। इनकी संख्या चार है, जैसे छोटा अ, छोटी ई, छोटा उ और री, ठीक है। इन्हें मूल स्वर भी कहते हैं। एक तो ह्रस्व स्वर कहते हैं और दूसरा इसका दूसरा नाम है मूल स्वर भी कहते हैं इनको। दूसरा है दीर्घ स्वर। इन जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर की अपेक्षा दो गुना यानी दो मात्राओं का समय लगता है, उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। इनकी संख्या सात है। इनकी संख्या कितनी है? सात है। जैसे बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, आई, ओ तथा आओ, ठीक है। अब तीसरा है बच्चों प्लुत स्वर। प्लुत स्वर किसे कहते हैं? जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर के से तीन गुना ज़्यादा समय लगता है, यानी ती तिगुना समय लगता है, उन्हें प्लुत स्वर कहते हैं। जैसे ओम, सुनो, हे राम आदि ना। उसके बाद स्वरों की मात्राएँ। अब स्वरों की मात्राएँ एक तो स्वतंत्र रूप से होती हैं और दूसरा है व्यंजनों के साथ मिलके। अब स्वतंत्र रूप क्या होता है? जहाँ पे कि स्वर और स्वर से ही बना हुआ शब्द होता है, जहाँ पे कि व्यंजन का प्रयोग नहीं होता है, सिर्फ स्वर और स्वर का के प्रयोग से शब्द बना होता है, उसको हम कहेंगे स्वतंत्र रूप से, ठीक है। जैसे आए, आओ, आइए, आई आदि। उसके बाद बच्चों दूसरा ख है जो व्यंजनों के साथ मिलाकर। अब व्यंजनों के साथ मिलाकर कैसे? जब स्वरों का प्रयोग व्यंजनों के साथ मिलाकर किया जाता है तो वे अपने मूल रूप में प्रयोग नहीं किए जाते, बल्कि उनके चिन्ह उनके साथ जुड़े जुड़ते हैं। अब जैसे अगर हम व्यंजनों के साथ प्रयोग करते हैं तो स्वरों का प्रयोग अगर व्यंजनों के साथ करते हैं तो उनको मात्राओं के रूप में प्रयोग करते हैं, पूरा नहीं करते हैं ना। पूरा तो हम तब करते हैं जब हम लोगों को उनको अलग अलग करना होता है, संधि विच्छेद करना होता है जब उसकी का, तो वर्ण विच्छेद जब हम करते हैं तब उनको अलग अलग प्रयोग करके दिखाते हैं, नहीं तो हम मात्राओं के रूप में इन स्वरों का प्रयोग करते हैं व्यंजन के साथ, ठीक है। देखिए जैसे अ की कोई मात्रा नहीं है, आ की मात्रा, छोटी ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, आई, ओ, औ, सबकी मात्राएँ हैं ना। तो जैसे अ, अगर हम क में अ मिलाएँ तो क्या बन जाएगा? क। जैसे कल एक शब्द बन गया। दूसरा आ, आ की मात्रा ये है, क में अगर आ को जोड़ जा, दिया जाए तो का बन जाएगा, का का ना। तो इसी प्रकार से क में छोटी ई की मात्रा जोड़ दी, क में बड़ी ई की मात्रा जोड़ दी तो कु बन गया। फिर के, कई, को, कऊ ऐसे बन गया ना। इसी प्रकार से व्यंजनों में स्वरों को मात्राओं के रूप में जोड़ा जाता है, ठीक है? तो उसी से शब्द बनते हैं। जब कोई स्वर नाक और मुँह दोनों से बोला जाता है तो उसके ऊपर चंद्र बिंदु लगाया जाता है। जब कोई स्वर नाक और मुँह दोनों से बोला जाता है तो उसके ऊपर क्या लगाया जाता है? चंद्र बिंदु। ऐसे स्वर नाक और मुँह से बोले जाने के कारण अनुनासिक कहलाते हैं। ऐसे स्वरों को क्या बोलते हैं? जो चंद्र बिंदु को हम क्या बोलेंगे? अनुनासिक बोलेंगे। जैसे आँख, चाँद, मुँह आदि ना, इन सब में क्या लगा है ऊपर से? चंद्र बिंदु लगा है। उसके बाद दूसरा, यदि स्वर की मात्रा शिरोरेखा पर लगी होती है तो चंद्र बिंदु के स्थान तो चंद्र बिंदु के स्थान पर केवल बिंदु का प्रयोग होता है। अगर सिर्फ़ ऊपर से लगी होती है तो क्या चंद्र बिंदु के, की जगह क्या लगाया जाता है? सिर्फ़ बिंदी लगाई जाती है, अगर किसी मात्रा के बगल में लगाई जाती है तो। मात्रा के बगल में अगर किसी बिंदु को का प्रयोग किया जाता है तो वहाँ पे हम चंद्र बिंदु यानी चाँद की तरह नहीं लगाते हैं बिंदी को, सिर्फ़ बिंदी की तरह लगाते हैं, ठीक है? जैसे अंक की मात्रा लगाते हैं, उसी उसी तरीके से लगाते हैं। ऐसे स्वर मात्र नाक से बोले जाते हैं, ऐसे स्वरों को सिर्फ़ नाक से बोला जाता है, जैसे मैं, क्योंकि, नहीं, हैं आदि ना, जो मात्राओं के साथ लगते हैं और लेकिन उनकी नाक से आवाज़ आती है, नाक से बोले जाते हैं तो उनमें सिर्फ़ बिंदी लगाई जाती है, लेकिन जिनमें कोई भी मात्रा नहीं होती है उसको ऊपर से चंद्र बिंदु की तरह लगाते हैं। उसके बाद बच्चों हमने देखा अनुनासिक, अनुस्वार, इसके बाद हम देखेंगे विसर्ग। विसर्ग क्या होता है? अह की मात्रा, ठीक है। इसका उच्चारण हल्के ह की तरह का किया जाता है, जैसे पीछे से ह की आवाज़ आती है ना, जैसे अतः, प्रातः आदि। अब इसके अंदर विशेष क्या है बच्चों, जैसे कि आजकल अंग्रेजी से आई ध्वनि अ को भी कुछ विद्वान स्वरों में शामिल करने लगे हैं। अब जो आ में जो चिन्ह लगा है हुआ है आगत चिन्ह, उसको भी कुछ विद्वान क्या करने लगे हैं, स्वरों में शामिल करने लगे हैं। अ की ध्वनि आ और ओ के बीच की है। इसका प्रयोग केवल अंग्रेजी भाषा के शब्दों में किया जाता है, जैसे डॉल, हॉल, बॉल, डॉक्टर आदि ना। इन सबको अगर हम लिखते हैं हिंदी में तो ऊपर से औ की मात्रा नहीं लगती है, ओ की मात्रा भी नहीं लगती है, बल्कि ऊपर से आगत चिन्ह लगाया जाता है। बच्चों आज इस वीडियो में हमने स्वर वर्ण पढ़ा कि वर्ण किसे कहते हैं, उसके बाद वर्णमाला और स्वर पढ़ा, स्वरों की मात्राएँ पढ़ी और इसमें हमने पढ़ा अनुनासिक, अनुस्वार और विसर्ग पढ़ा और विशेष आगत चिन्ह पढ़ा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में व्यंजन पढ़ेंगे, जिसमें से कि व्यंजन के प्रकार, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, ठीक है। उसके बाद फिर संयुक्त व्यंजन पढ़ेंगे, वर्ण संयोग पढ़ेंगे, वर्ण विच्छेद, ठीक है। इस वीडियो को यहीं पर मैं समाप्त करती हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।